The ultimate channel में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। तो डॉग ब्रीड की इस सीरीज़ में आज हम बात करेंगे affenpinscher नाम के एक डॉग ब्रीड के बारे में। दोस्तों, इस डॉग ब्रीड को मंकी डॉग भी कहा जाता है, तो इसके बारे में जानना बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा आपके लिए। वीडियो के एंड तक बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आप हमको इंस्टाग्राम और फेसबुक में भी फॉलो कर सकते हैं। affenpinscher को पहली बार जर्मनी में ब्रीड किया गया था, इसलिए इसका ओरिजिन जर्मन है। इसको मंकी डॉग इसलिए कहा जाता है क्योंकि जर्मन भाषा में एफन का मतलब होता है मंकी और जो पिंस्टर होता है उसका मतलब होता है टेरियर, यानी कि स्मॉल डॉग, इसलिए इसको मंकी डॉग भी बोला जाता है। इसको दोस्तों पहले चूहे मारने के लिए इस्तेमाल किया जाता था, क्योंकि ये इतना सा डॉग है, बहुत छोटा डॉग है, इसको चूहे मारने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। इसको स्टेबल में जहाँ पे घोड़े रखे जाते हैं वहाँ पे फार्म्स में या फिर शॉप्स में रखा जाता था, ताकि वहाँ के जितने भी चूहे हैं चूहों को ये मार दे। पर दोस्तों इसकी साइज़ की वजह से, क्योंकि ये बहुत ही छोटा और क्यूट सा डॉग है, इसकी साइज़ की वजह से ये औरतों में बहुत ज़्यादा फेमस हो गया। इसके बाद औरतें इसको अपने पास रखने लगी और इसको गोद में लेके घूमने लगी। इसको वुमेंस कंपेनियन भी कहा जाता है। पर दोस्तों इसका कोई प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन नहीं है कि इसका ओरिजिन कब से स्टार्ट हुआ, कब इसको ब्रीड किया गया, पर ये माना जाता है एटीन सेंचुरी की एंड में इसका ब्रीडिंग स्टार्ट हुआ। ये पहली बार जर्मनी के बर्लिन और म्यूनिक में फेमस हुआ। पहले ये चूहे मारने के लिए यूज़ होता था, पर धीरे धीरे ये लैब डॉग बन गया। इसके बाद बर्लिन लैब डॉग क्लब ने इसको मान्यता देने की जो प्रक्रिया है वो स्टार्ट किया 1902 में, पर मान्यता मिलते मिलते 1913 हो गया। 1913 के बाद ये अमेरिका भी गया, यूनाइटेड स्टेट्स भी गया ये ब्रीड, और वहाँ पे 1936 में अमेरिकन केनल क्लब यानी ए के सी ने इसको मान्यता दी। पर उसके बाद वर्ल्ड वॉर हो गया। वर्ल्ड वॉर के टाइम जर्मनी से ये ब्रीड अमेरिका नहीं जा पाया और अमेरिका में इसकी ब्रीडिंग रुक गई, अमेरिका में इसका फैलाव रुक गया। 1950 में फिर से अमेरिका में ये मिलना स्टार्ट हुआ, पर अभी भी ये डॉग बहुत ही ज़्यादा रेयर है। अगर मैं दोस्तों इस डॉग की Personality की बात करूँ तो ये बहुत ही एनर्जेटिक डॉग होता है, हमेशा भागता फिरता रहता है, इंटेलिजेंट भी बहुत ज़्यादा होता है, फैमिली से बहुत ज़्यादा लॉयल भी होता है। भले ये छोटा सा डॉग हो पर ये हमेशा आपको प्रोटेक्ट करने के लिए तैयार रहता है। पर कुछ चीज़ों का आपको भी ध्यान रखना पड़ेगा कि बचपन से ही इसको सोशलाइज कराइए दूसरे डॉग से, दूसरे ह्यूमन से, दूसरे इंसानों से। और इस बात का भी ध्यान रखिए कि ये अपने से बहुत ज़्यादा बड़े डॉग से भिड़ ना जाए, क्योंकि इसको पता नहीं लगता है। ये आपको प्रोटेक्ट करने के लिए किसी भी बड़े डॉग से भिड़ जाएगा, पर आपको ध्यान रखना है कि बड़े डॉग इसके ऊपर एग्रेसिव ना हो, क्योंकि जो बड़े डॉग होता है वो समझते हैं कि ये उनका शिकार है, क्योंकि छोटा सा है, प्रे है, तो हो सकता है कोई बड़ा डॉग इसके ऊपर अटैक कर दे, ये संभाल नहीं पाएगा। तो इस चीज़ों का भी ध्यान रखा जाए। सेकंड थिंग, ये घर के लोगों के साथ बहुत ज़्यादा फ्रेंडली होता है। घर में जितने भी लोग हैं सबके साथ बहुत फ्रेंडली होता है, पर ये किड्स के साथ फ्रेंडली नहीं होता। बहुत जो छोटा किड होता है, अगर आपके घर में छोटा किड है तो ये डॉग आप मत लाइए, क्योंकि छोटे किड्स के साथ, छोटे बच्चों के साथ ये बिल्कुल फ्रेंडली नहीं है। बच्चा थोड़ा बड़ा हो जाए, थोड़ा आ, समझने के स्टेज पे आए, चलने फिरने लग जाए, छः सात साल का हो जाए, तब आप ये डॉग लेके आ सकते हैं। अगर बिल्कुल छोटा डॉग, अगर बिल्कुल छोटा बच्चा है आपके घर में तो आप ये डॉग मत लाइए, क्योंकि ये डॉग छोटे बच्चों से चिढ़ते हैं। अगर हम साइज़ की बात करें तो इसका साइज़ 9 से 11 इंच तक होता है, इसका वेट 7 से 9 पाउंड के बीच में होता है और इसका एवरेज जो एज है वो 12 से 14 साल के बीच होता है। इसकी Care करना भी बहुत ज़रूरी है। ये छोटे अपार्टमेंट के लिए भी ये बहुत ही अच्छा डॉग है, क्योंकि इसका साइज़ बहुत ज़्यादा छोटा होता है, तो छोटे घर में भी ये भाग लेगा, घूम लेगा, खेल लेगा, एक्सरसाइज कर लेगा। अगर आप इसको बालकनी में भी छोड़ दो, बालकनी में भी ये अच्छे से भाग लेगा। पर ये थोड़ा ज़्यादा भौंकता है। अगर आपके आस पड़ोस के लोग कोई दिक्कत नहीं है तब आप ये रख सकते हैं, थोड़ा भौंकने की आदत है इसको। दूसरी चीज़, इसको शेडिंग भी होती है, इसके बाल भी झड़ते हैं, तो इस चीज़ के लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। बाकी अगर इसकी हेल्थ की बात करें तो जैसे कि नॉर्मल बाकी ब्रीड्स में कुछ हेल्थ प्रॉब्लम्स होती है, इसमें भी होती है। हो सकता है इसको ना भी हो, छोटा डॉग है, बहुत ज़्यादा कोई इसको बोन्स की प्रॉब्लम या फिर बैक बोन इन सब की प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं होगी, पर फिर भी जो नॉर्मल किसी भी डॉग में हो सकती है कोई भी बीमारी, तो इसमें भी हो सकती है। affenpinscher को तब भी अपने घर ना लाए अगर आपके घर में पहले से कोई रैबिट, रैट या फिर छोटे कोई आपने एनिमल पेट पाले हुए हैं, क्योंकि इसको पहले रैट मारने के लिए, चूहे मारने के लिए इसको ब्रीड किया गया था, तो इसमें अभी भी ये वाली आदत है। तो कोई भी छोटा ऐसा एनिमल उसके सामने दिखेगा तो वो उसके ऊपर अटैक कर देगा। तो अगर आपके घर में पहले से ऐसे पेट्स हैं जो बहुत छोटे ऐसे रैट रैबिट हो गए, तब आप affenpinscher को अपने घर में मत लाइएगा। अगर दोस्तों आपके घर में सभी लोग जॉब करते हैं, घर में उसकी देखभाल करने के लिए सारा दिन कोई नहीं रहता, फिर भी ये रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि ये अकेला रहना पसंद नहीं करता है। हम ये रेकमेंड करते हैं कि इसको बचपन से थोड़ी बहुत ट्रेनिंग दी जाए, बचपन से इसको ट्रेन किया जाए। हालांकि इसको ट्रेन करना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि ये लैब डॉग है, छोटा डॉग है, बहुत ही प्यार से रहने वाला डॉग है, इसको ट्रेन करना थोड़ा थोड़ा मुश्किल है, पर फिर भी इसको ट्रेनिंग दी जाए ताकि ये अच्छा बिहेव करे बड़ा होके। तो दोस्तों ये थी affenpinscher की ब्रीड। हम फिर से एक बार रिकैप कर लेते हैं।
एक तो ये बहुत छोटा डॉग है, अपार्टमेंट में या फिर छोटे घर में ये आराम से आ जाएगा। आप, आप अगर फर्स्ट टाइम डॉग ओनर भी है फिर भी आप इस डॉग को ले सकते हैं। ये बहुत ही प्यारा, बहुत ही क्यूट और इजी टू मेंटेन है। इसको आप गोद में लेके कहीं भी घूम सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। किस किस को इसको नहीं लेना चाहिए? पहली बात, जिनके घर में बहुत छोटा बच्चा है, न्यू बॉर्न बेबी है, उनको ये एकदम नहीं लेना चाहिए ये डॉग। सेकेंड थिंग, अगर आपके घर में पहले से कोई रैट या फिर हैमस्टर, रैबिट कोई है तो तब भी आपको ये डॉग नहीं लेना चाहिए। तीसरा कारण, अगर आप सब लोग जॉब करते हो, उसका ख्याल रखने के लिए कोई नहीं है घर पे, तब भी ये डॉग आपको नहीं लेना चाहिए क्योंकि इसको अकेला रहना पसंद नहीं है। बाकी आप, बाकी किसी भी सिनेरियो में आप ये डॉग ले सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। हम ऐसे ही रेगुलर हर एक डॉग ब्रीड के बारे में जो कि ए के सी से अप्रूव्ड है वीडियो बनाते रहेंगे और आपको थोड़ी बहुत नॉलेज हम देते रहेंगे। हमारे साथ बने रहिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।